हलो एवरीवन वेलकम बैक टू रैजिंग एकाडमी अभी हम कुछ वीडियो से सेल्फ इस बेसिक इनुट अफ लाइक पढ़ते आ रहे हैं जिसमें लास्ट थ्री और फॉर वीडियो में हमने सेल ओरडियो से कैशे बीडियो के बारे में पढ़ना इस्टार्थ किया था एक लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा है सेल और एप्लास्टीड माइट्रोगांडिया इंडोप्ला़्म केृटिकुलrost और गॉल्गी अपयर्टर और आज हमें पढ़ना है शेल झांएल पार्ट लाइजोजोम सो लेट से स्टाट फर्स्ट अपिक अफ लाइजोजोम इस इंटोड़क्शन एंडिस्कवरी लाइजोजोम वर्सको तू पार्स में डिवाइट किया गया है फर्स्ट पार्ट इस लाइजो यह ब्रेकडाउं और सेपरेटिंग और सिकेंड पाट इस सूम्स आध मिन बोरी और स्ट पर मिन्गुड़ी लेट्स अफर्स्ट परेटीं पंसर्क क्रीस्ट अंतिस्टी रह लाइजोजोंर गःस्वरी इस्ट्रक्चर ओफ लाइजोजोम आपके सामने सेल का माइकोवेस्कॉपिक इस्ट्रक्चर शो हो रहा है जो यहाँ पर ग्रीनी से स्ट्रक्चर हमें राउंड शेप में दिख रहे हैं जब उसे हम इनलार्ज करते हैं तो हम लाइजोजोम इस टाइप से हमारा वेसाइकल्स के रूप में शो होता है और पिक्चर से क्लियर है कि लाइजोजोम सिंगल मेंब्रेन बाउंडेड और यानली है और यह ही केरियेटिक स्ट्रक्ट के साइटो प्लाज में फाये जाते हैं लाइजोजोम स्ट्रक्ट शेफ्ट वेसाइकल्स होते हैं और इसमें नमबर ओफ एंजाइम्स जिसे हाइडोलेटिक एंजाइम्स के नाम से जानते हैं वह प्रेजेंट होता है और यह हाइडोलेटिक एंजाइम्स सेल के अंदर या सेल के बाहर distribution और breaking down of all organic materials जो cell के लिए needful है को करने में capable होते हैं Next topic of lyozoomies enzymes enzymes परने से पहले हमें endoplasmico reticulum के structure पर थोरा सा review करना होगा जैसे मैंने आपको endoplasmico reticulum के वीडियो में बताया था कि endoplasmico reticulum nucleus से attached होता है और endoplasmico reticulum में protein and lipids के synthesis होते हैं और lyozoomies enzymes परने जाते हैं वो enzymes भी endoplasmico reticulum में ही synthesis होता है और ये enzymes raw material के रूप में ER में synthesis होता है इसे हम descriptive way में पहले समझेंगे endoplasmico reticulum में जो raw material बनता है वो functional नहीं होते हैं means वो raw material vesicles से होते हुए गौलगी apparatus में enter करता है और वहां ये materials modified और functional वोकर फिर बाहर निकलते हैं और lyozoom के vesicles में पहुचते हैं और lyozoomies के ingredients भी गौलगी apparatus में जाकर modified होता है और ये modified lyozoomies फिर बाहर निकलते हैं lyozoomies में कौन-कौन से enzyme पाये जाते हैं उसके बारे में अब हमें देखना है जैसा कि अभी-भी हमने describe किया है कि lyozoomies में hydraulic enzymes पाये जाते हैं किसी भी enzyme को function करने के लिए एक best acidic medium चाहिए तो lyozoomies भी एक enzymes है इसे भी function करने के लिए best perform करने के लिए acidic pH medium होना चाहिए तभी ये lyozoomies में इसे डिक enzyme best function कर पाएंगे lyozoomies में 40 varieties के enzymes पाये जाते हैं और इन enzymes को two category में divide किया गया है first party proteases and second party lipases proteases का work है protein को digest करना and lipases का work है lipids को digest करना और ये दोनों enzymes digestive enzymes होते हैं और ये enzymes cell के अंदर या cell के बाहर जो ही materials होते हैं उसे degrade करने में help करते हैं और इसलिए हम इस hydrolytic enzymes को hydrolysis के नाम से भी जानते हैं नेक्स टॉपिक इज functions of lyzozome first function of lyzozome lyzozome contain strong digestive enzymes इसका तो description हो चुका unicellular organism है intercellular digestion होता है तो ये intercellular digestion कैसे होता है उसे आप समझे आमीवा food particles को first of all engulf करता है और lyzozome अपने strong digestive enzyme के द्वारा इसे smaller particles में छोटे छोटे particles में break करता है और फिर cell से बाहर exit कर देता है सेम उसी टाइप से human beings में microfages process के द्वारा phagocytis process के द्वारा enzymes का digestion का phagocytis process complete होता है और इसे समझने के लिए white blood cells का example best होगा तो white blood cells में जब bacteria और virus enter होता है तो ये lyzozome के साथ attached हो जाते हैं ये bacteria और virus lyzozome के साथ attached हो जाते हैं और strong digestive enzymes के थूँ ये bacteria और viruses small particles में break हो जाते हैं जैसा कि amoeba में हो रहा था और breakdown होने के बाद ये cell से बाहर निकाल दिये जाते हैं और इस process को हम एक जो citrosis बोलते हैं जैसा कि amoeba में phagocytrosis process के द्वारा digestion हो रहा था human beings के white blood cell में एक जो citrosis process के द्वारा digestion होता है next topic is removal of dead organelles and do autophagy process autophagy process के समझने के लिए अब मैं आपको बता रही हूँ कि lizozooms cells के अंदर मौझूद worn outs and damaged organelles को ये lizozooms खा जाते हैं क्योंकि ये organelles cells के लिए waste material होते हैं और lizozoom अपने enzymes के थूँ इसे digest कर देता है और cell फिर से refresh हो जाता है next topic is work perform in developmental stages lizozooms में जो enzyme पाये जाते हैं वो developmental stage that means embryo stage adult stages में helpful होता है next topic is lizozooms work as societal bags इसे आप ऐसे समझ सकते हैं कि cells के अंदर अगर कोई organelles dysfunctional और dead और aged हो जाते हैं तो वो cells के लिए उसका कोई importance नहीं रहता है तो lizozooms फिर क्या करते हैं lizozooms उन cells के साथ जो dysfunctional या एजेट हो गए हैं उनके साथ fuse होकर अपनी membrane को lizozooms अपने membrane को रप्चर कर देता है और lizozooms के अंदर मौजूद hydroletic enzymes cells में secret हो जाते हैं और इस तरह cell को complete digest कर देता है और इस तरह complete digestion process जो lizozooms में होते हैं उसे autophagy process और cell fisting process भी कहते हैं इस तरह से worn out cells, aged cells और dead cells को remove करने में lizozooms help करता है next topic is diseases related with lizozooms lizozooms से जुरे हुए diseases कौन से हैं तो एक disease जो आपके screen पे दिख रहा है उसे taste sex, disease के नाम से जानते हैं और ये disease कैसे होता है, वो आप समझिए अगर हम brain cells की बात करें, तो brain cells के endoplasmic reticulum में ACR में lipid का synthesis होता है और lipid के requirement cancer according, अगर brain cells में इन lipids का store बढ़ जाता है, अगर उसकी खपत वहाँ पे नहीं होती है तो वहाँ पे ये lipids store हो जाते हैं, accumulate हो जाते हैं और जिसके कारण taste sex, disease का जर्म होता है और इस disease को हम mental illness के नाम से भी जानते हैं तो इस तरह से हमारा lyzogome topic complete होता है तो lyzogome के बारे में सबसे पहले हमने पढ़ा है कि lyzogome को Christian Scientist Rene V. Duwey ने 1949 में discover किया था lyzogome single membrane bounded organism है और यह eukaryotic cells के cytoplasm में पाया जाते हैं और lyzogome में hydrolytic enzymes होते हैं जो की distributing और breakdown of all organic material जो हमारे cell में होता है उसके लिए capable है lyzogome में जो enzyme पाया जाते हैं वो endoplasmic reticulum में raw material के रूप में synthesize होता है अगर हम lyzogome के enzyme की बात करें तो lyzogome में two types के enzyme पाया जाते हैं proteases and lipases proteases का काम है protein को digest करना and lipases का काम है lipids को digest करना functions of lyzogome में हमने पढ़ा है digestion by phagocytosis जिसमें amoeba के example के द्वारा जो की एक unicellular organism है उसमें हमने अभी पढ़ा है कि amoeba किसी भी outer food particles को और इंगल्फ करता है और उसको उसमें lyzogome अपने strong digestive enzymes के द्वारा उसके smaller particles में break करता है और cell से बाहर exit कर लेता है सेम उसी टाइप से human being में white blood cells के साथ भी phagocytosis process complete होता है next, removal of dead organelles and do autophagy process इसमें lyzogomes cells के अंदर जो worn out और damaged organelles होते हैं उसको खा जाते हैं और organelles के waste materials जो होते हैं उसको वो digest कर लेता है और cell refresh हो जाता है work performed in developmental stage में हमने पढ़ा है कि embryo से लेकर adult बनने तक में lyzogomes में पाया जाने ओले enzyme helpful होते हैं lyzogomes works as suicidal bag इसमें हमने पढ़ा था कि जो human body में या eukaryotic cells में जो dysfunctional और aged और worn out cells होते हैं उसको remove करने में lyzogomes help करता है इस तरह से lyzogomes topics हमारा complete होता है थांक यू थांक यू